हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। कैसे हो आप सभी? मुझे उम्मीद है कि आप सब एकदम बढ़िया होंगे। आपके D.El.Ed. 4th semester की English की लास्ट क्लास में मैंने आपको जो टेंस आपका टॉपिक था वो कंप्लीट करा दिया था। ठीक है, सारे टेंसेस मैंने आपके करा दिए थे। आज मैं आपका नया टॉपिक शुरू करने जा रही हूँ जो है आपका सेंटेंस, और आपके सेमेस्टर के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से आपसे क्या है कि सेंटेंस की डेफिनेशन पूछ लेते हैं, साथ साथ जो काइंड्स ऑफ सेंटेंस है, कॉम्प्लेक्स या कंपाउंड, इनकी कभी कभार डेफिनेशन या फिर एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस की डेफिनेशन आपसे पूछ ली जाती है। और साथ साथ आपसे यहाँ से जो इंपॉर्टेंट आपका टॉपिक है ट्रांसफॉर्मेशन, एक नंबर का हर बार आता है जिसमें आपको दो सेंटेंस दिए जाते हैं जिनको कॉम्प्लेक्स से कंपाउंड या फिर सिंपल से आपका चेंज करने को बोलेंगे। तो इस प्रकार से आपका रहेगा। तो शुरू करते हैं आपका आज का टॉपिक। शुरुआत रहेगी सेंटेंस से कि व्हाट इज सेंटेंस, यानी कि सेंटेंस क्या होता है। तो एक group of word which gives complete sense is called sentence, यानी कि एक ग्रुप ऑफ वर्ड, शब्द का एक ऐसा ग्रुप या समूह, विच गिव्स कंप्लीट सेंस, जो एक पूरा अर्थ देता हो। कंप्लीट सेंस का मतलब क्या है? एक पूर्ण अर्थ देता हो, क्या कहलाता है? सेंटेंस कहलाता है। क्लियर है? चलिए, तो डेफिनेशन मुझे उम्मीद है याद भी हो गई होगी कि a group of word which gives complete sense is called sentence. Example देखो, यहाँ पर पहला एग्जाम्पल लिखा है I to go market. I to go market, क्या समझ में कुछ नहीं आ रहा है, यानी कि पूरा सेंस नहीं दे रहा, तो ये एक सेंटेंस नहीं, यानी कि यहाँ पर जो वर्ड है वो अरेंज नहीं है, आपके सही क्रम में नहीं लिखे हुए हैं। दूसरा यहीं पर अगर आप सेंटेंस देखेंगे आई गो टू मार्केट, आई मैं मार्केट जाता हूँ, तो ये जो वर्ड यहाँ पर लिखे गए हैं एक क्रम में अरेंज किए गए हैं, तो ये आपका एक पूरा का पूरा सेंटेंस रहेगा, पूरा सही अर्थ दे रहा है। इसी प्रकार से आगे बढ़ते हैं पार्ट्स ऑफ सेंटेंस, यानी कि सेंटेंस के कितने पार्ट हैं। तो सेंटेंस के दो पार्ट होते हैं, जिसमें सबसे पहला पार्ट है सब्जेक्ट और दूसरा पार्ट होता है प्रेडिकेट। सब्जेक्ट क्या होता है, तो इसी सेंटेंस से मैं आपको समझाती हूँ। आई गो टू मार्केट, इसमें देखिएगा सब्जेक्ट वो पार्ट है जो वर्ब से पहले लगा होता है। आई गो टू मार्केट में वर्ब कहाँ पर दी है? वर्ब दी है गो। गो क्या है हमारी वर्ब है। वर्ब होती क्या है? जो काम कर करना होता है वही हमारी क्रियाएं क्या होती हैं? वर्ब होती हैं। तो गो से पहले का पार्ट क्या है? आई। ये आई हमारा क्या हो जाएगा? सब्जेक्ट हो जाएगा। और प्रेडिकेट की बात करते हैं तो प्रेडिकेट होता है वर्ब के बाद का भाग, यानी कि वर्ब को साथ में लेकर के जो भी आपका लिखा हुआ है वो पूरा का पूरा क्या है? प्रेडिकेट। तो गो टू मार्केट यहाँ पर क्या हो जाएगा? प्रेडिकेट। ठीक है, जैसे यहाँ एग्जांपल देख लो, आई गो टू मार्केट यहाँ पर दिया था, आई क्या हो जाएगा? पूरा का पूरा सब्जेक्ट, और इसके बाद बाकी गो टू मार्केट क्या? प्रेडिकेट। ऐसे नेक्स्ट है आपका Sunita is reading a story. तो यहाँ देखो हेल्पिंग वर्ब या मेन वर्ब ढूंढ लो, कहाँ पर है? ये रही इज। तो इस इज से पहले का जो पार्ट है क्या है? सुनीता। सुनीता हमारा पूरा क्या है? सब्जेक्ट है, और इज रीडिंग ए स्टोरी ये पूरा क्या हो जाएगा? प्रेडिकेट हो जाएगा। ऐसे एक और क्वेश्चन मैं आपको बोल देती हूँ, Sohan bought a new car. तो सोहन यहाँ पर क्या हो जाएगा? सब्जेक्ट हो जाएगा, बॉट ए न्यू कार क्या हो जाएगा? प्रेडिकेट हो जाएगा। क्लियर?
आगे आते हैं kinds of sentence. There are different kinds of sentence. कई प्रकार के सेंटेंस होते हैं, जिसमें सबसे पहला है आपका असर्टिव सेंटेंस, दूसरा है निगेटिव सेंटेंस, तीसरा है आपका interrogative sentence, fourth imperative sentence, fifth है ऑप्टेटिव सेंटेंस और सिक्स्थ है एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस। एक बार फिर से देख लीजिएगा, assertive sentence, negative sentence, interrogative sentence, imperative sentence, optative sentence, exclamatory sentence. ठीक है, चलिए तो फिर आगे बढ़ते हैं। इसमें सबसे पहला आपका क्या रहेगा, असर्टिव सेंटेंस क्या होते हैं? तो असर्टिव सेंटेंस आपके ऐसे सेंटेंस होते हैं जो क्या देते हैं, एक पूरा स्टेटमेंट देते हैं यहाँ पर, जिसमें आपके दो प्रकार के सेंटेंस आने वाले हैं, पॉजिटिव सेंटेंस भी आते हैं और साथ साथ निगेटिव सेंटेंस भी आते हैं। तो असर्टिव सेंटेंस की डेफिनेशन क्या है, a sentence which make a statement is called assertive sentence. जो एक स्टेटमेंट देता है पूरा, वो क्या होते हैं, असर्टिव सेंटेंस होते हैं। For example, I have two pens, मेरे पास क्या है, दो पेन हैं। इसी प्रकार से हम और भी यहाँ पर बोल सकते हैं, she is a good boy, वह बहुत अच्छा लड़का, sorry, she is a good girl, वह बहुत अच्छी लड़की है। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, एक स्टेटमेंट है। He is a good boy, वह एक अच्छा लड़का है, तो ये भी क्या है आपका असर्टिव सेंटेंस हो जाएगा। इसमें दो टाइप के सेंटेंस आते हैं, पहला है अफर्मेटिव सेंटेंस यानी कि पॉजिटिव जिसको बोलते हैं, सकारात्मक वाक्य, और दूसरा है निगेटिव सेंटेंस यानी कि नकारात्मक वाक्य। तो अफर्मेटिव में कैसे आएंगे, पॉजिटिव आ जाएंगे, और निगेटिव में तो निगेटिव आने ही है। जैसे I am watching movie, मैं क्या देख रहा हूँ, मैं मूवी देख रहा हूँ, और इसका निगेटिव क्या हो जाएगा, I am not watching a movie, यानी कि मैं मूवी नहीं देख रहा हूँ। तो निगेटिव में आपको नॉट लगा हुआ ज़रूर मिलेगा। क्लियर? आगे बढ़ते हैं, अगला क्या है, नेक्स्ट है आपका सेकेंड इंटेरोगेटिव सेंटेंस। इंटेरोगेटिव की बात आई तो तुरंत समझ में आना चाहिए कि ऐसा सेंटेंस जो क्या कर रहा होगा, प्रश्न पूछा जा रहा होगा जिसमें, और लास्ट में क्या लगा हुआ होगा, क्वेश्चन मार्क लगा हुआ होगा। जैसे आप क्वेश्चन मार्क देखेंगे वैसे ही समझ जाएंगे कि कैसा सेंटेंस है, इंटेरोगेटिव सेंटेंस है। डेफिनेशन देख लो, a sentence in which a question asking, यानी कि एक ऐसा सेंटेंस जिसमें क्या पूछा जा रहा हो, एक क्वेश्चन पूछा जा रहा हो, इज कॉल्ड इंटेरोगेटिव सेंटेंस। ऐसे लिख सकते हो पूरा। जैसे व्हाट आर यू डूइंग, यानी कि तुम क्या कर रहे हो, प्रश्न पूछा जा रहा है, व्हाट आर यू डूइंग। ठीक है, इस तरीके से। वेयर डू यू लिव, तुम कहाँ रहते हो, तो ये भी आपका क्या रहेगा, interrogative sentence. What is your name, तुम्हारा नाम क्या है। ठीक है, इस तरीके के सेंटेंस क्या रहेंगे, इंटेरोगेटिव सेंटेंस, और पीछे आपको लगा हुआ क्या मिल जाएगा, क्वेश्चन मार्क। नेक्स्ट है इंपरेटिव सेंटेंस। इंपरेटिव सेंटेंस क्या होते हैं, तो इंपरेटिव सेंटेंस एक ऐसे सेंटेंस होते हैं जिसमें हम किसी को कोई एडवाइस देंगे यानी कि सलाह देंगे, कोई रिक्वेस्ट कर सकते हैं उससे, रिक्वेस्ट का मतलब निवेदन, कोई आदेश भी दे सकते हैं, ऑर्डर भी वहाँ पर हो जाएगा। इन सब का अगर बोध हो रहा है, ऑर्डर का मतलब कमांड कोई देना उसको, तो वो सारे के सारे क्या हो जाएंगे आपके इंपरेटिव सेंटेंस। तो यहाँ पर डेफिनेशन क्या रहेगी, A sentence in which a request यानी कि कोई निवेदन, एडवाइस और कमांड इज एक्सप्रेस, जहाँ पर क्या है, कोई आदेश, सलाह, निवेदन ऐसा कुछ बताया जाएगा, एक्सप्रेस किया जाएगा, तो वो सेंटेंस हमारे होते हैं इम्परेटिव सेंटेंस। कौन से सेंटेंस होते हैं? इम्परेटिव सेंटेंस होते हैं। क्लियर है ना, समझ में आ गई ये चीज़? चलिए कौन कौन से सेंटेंस रहेंगे, तो पहला एग्जाम्पल यहाँ पर देख लीजिएगा, please give me some water, कृपया मुझे कुछ पानी दे दो। तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, उससे रिक्वेस्ट कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं इस सेंटेंस में? रिक्वेस्ट कर रहे हैं। तो ये कैसा सेंटेंस है? इम्परेटिव सेंटेंस है। ऐसे हम और बोल सकते हैं ओपन द डोर, दरवाज़ा खोलो। तो ओपन द डोर यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑर्डर दिया जा रहा है, कमांड दी जा रही है कि दरवाज़ा खोलिएगा, तो ये कैसा हो जाएगा आपका? इम्परेटिव सेंटेंस। क्लियर है? तो बस थोड़ा सा, ऐसा भी नहीं कि बहुत ज़्यादा मीनिंग निकालनी, बस ओपन द डोर. इसी प्रकार से please give me this book, ठीक, please give me a pen, इस तरीके से आपके आ जाएंगे इम्परेटिव सेंटेंस में। इसके बाद अगला है आपका क्या? ऑप्टेटिव सेंटेंस। ऑप्टेटिव सेंटेंस क्या होते हैं? तो a sentence in which express wish, desire, prayer for someone, ठीक है, एक ऐसे वाक्य जिसमें हम किसी दूसरे के लिए कोई इच्छा या कोई विश हम प्रकट कर रहे हो कि भाई आपका भला हो, या आपकी जो, या किसी के लिए हम प्रेयर कर रहे हो, कोई जैसे मान लीजिए किसी यात्रा पर जा रहा है या पेपर देने जा रहा है, तो हम उसके लिए विश करते हैं ना कि भाई उसकी यात्रा सफल हो, उसका पेपर अच्छा हो। तो जब ऐसी चीज़ें आ रही होंगी सेंटेंस में तो वो हमारा कैसा सेंटेंस होता है? ऑप्टेटिव सेंटेंस होता है। For example may God bless you, ठीक है, कैसा सेंटेंस रहेगा? बोलते हैं ना किसी को बर्थडे विश करते हैं, वहाँ भी बोल देते हैं मे गॉड ब्लेस यू। इसी प्रकार से मे यू लिव लॉन्ग, ठीक है, दीर्घायु हो आप, ठीक। तो ये सारे सेंटेंस क्या हो जाएंगे? ऑप्टेटिव सेंटेंस हो जाएंगे, ठीक है। इच्छा, आकांक्षा, प्रार्थना, ये सभी जब व्यक्त करी जाती हैं तो वो होते हैं हमारे कैसे सेंटेंस? ऑप्टेटिव सेंटेंस। नेक्स्ट है एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, यानी कि विस्मयादिबोधक वाक्य बोलते हैं हिंदी में। और यहाँ पर आपको एक्सक्लेमेटरी मार्क ज़रूर देखने को मिलेगा, जो आपका कुछ इस तरीके से होता है। पहले आपका जो इस तरीके से एक लाइन और फिर नीचे एक बिंदी, ये होता है एक्सक्लेमेटरी मार्क। ये कैसे सेंटेंस होते हैं? तो ये ऐसे सेंटेंस है जिसमें हम क्या करते हैं, सडन इमोशन कोई हमारा आ रहा है, एकदम से क्या हुआ, एकदम से सरप्राइज हो गई किसी चीज़ को देख करके, तो उस चीज़ को यहाँ पर एक्सप्रेस करना, या फिर बहुत ज़्यादा सैड हैं, हैप्पी हैं, तो उस चीज़ को यहाँ पर दिखाना आपका क्या हो जाएगा, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, यानी कि एक्सप्रेस सडन और स्ट्रॉन्ग इमोशन एंड फीलिंग्स, ठीक है। तो वो होते हैं एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, यानी कि अचानक से जो भावनाएं आ जाती हैं ना, उनको व्यक्त करने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस का। जैसे व्हाट अ सैड एंडिंग, ठीक है, बहुत ही क्या थी, बुरी वहाँ पर एंडिंग थी। एक चीज़ याद रखना, व्हाट अ सैड, व्हाट जैसे ही लगा, ये मैं सोच रहा कि यहाँ पर आपका क्या बन जाएगा, क्वेश्चन वर्ड है यहाँ पर, या फिर आपका ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस है। याद रखना ये ऐसे जो आपके सेंटेंस होते हैं इसमें हाउ, व्हाट ये सारे वर्ड यूज़ होते हैं, बट ये इंटेरोगेटिव नहीं होते, क्योंकि यहाँ पर हमें आंसर नहीं चाहिए होता है, बस हम बात अपनी कह रहे होते हैं, ठीक है। जैसे how beautiful this city is, यानी कितना सुंदर शहर है, तो यहाँ आंसर नहीं चाहिए कि भाई हाँ बहुत सुंदर है वाकई में, ठीक, हाँ बस हम अपनी भावना व्यक्त कर रहे हैं कि बहुत सुंदर ये जो है, कितना सुंदर आपकी सिटी है, ठीक है, इस तरीके। आगे आते हैं स्ट्रक्चरल क्लासिफिकेशन ऑफ सेंटेंस, यानी कि स्ट्रक्चरल यानी कि संरचना या जो है स्ट्रक्चर है उसके आधार पर किस प्रकार से वाक्यों को बांटा गया है। तो स्ट्रक्चर के आधार पर आपके वाक्य हैं तीन प्रकार के। पहला सेंटेंस है सिंपल सेंटेंस, दूसरा है आपका कंपाउंड सेंटेंस और थर्ड होता है आपका कॉम्प्लेक्स सेंटेंस। यानी कि जो हिंदी में आपके क्या क्या रहते हैं, हिंदी में फर्स्ट आपका इसको बोलते हैं सरल वाक्य, कैसा सरल या फिर साधारण वाक्य। फिर आपका कॉम्प्लेक्स कंपाउंड सेंटेंस यानी कि संयुक्त वाक्य, और इसके बाद आपका आता है संयुक्त वाक्य, और इसके बाद आता है मिश्र वाक्य यानी कि complex sentence. Simple, compound, complex. अब देखो यहाँ पर देखते हैं सिंपल सेंटेंस क्या होता है। आप प्रेडिकेट और सब्जेक्ट तो अच्छे से समझ गए हैं, अब आते हैं किस पर, सिंपल सेंटेंस पर। सिंपल सेंटेंस क्या होते हैं? सिंपल सेंटेंस ऐसे सेंटेंस होते हैं जिसमें क्या होती है, एक इंडिपेंडेंट क्लॉज होती है। अब क्लॉज क्या होती है भाई, तो क्लॉज आपकी बनती हैं किससे, सब्जेक्ट और प्रेडिकेट से ही बनती हैं। इंडिपेंडेंट क्लॉज को हम बोलते हैं प्रिंसिपल क्लॉज, यानी कि एक ऐसी क्लॉज है जो किसी पर डिपेंड नहीं होगी, आश्रित नहीं होगी, यानी कि खुद वो पूरा अर्थ देगी, उसको अपनी बात बताने के लिए किसी दूसरी क्लॉज की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है, वो खुद के लिए काफ़ी है। जैसे हमने एग्जाम्पल दिया शी रीड्स न्यूज़पेपर, तो क्या मीनिंग निकल रहा है, वह न्यूज़पेपर पढ़ती है, पूरा मीनिंग निकल रहा है। इस बात को समझाने के लिए हमें किसी दूसरी क्लॉज की ज़रूरत पड़ी नहीं पड़ी। तो ये कैसा सेंटेंस है हमारा, सिंपल सेंटेंस है, यानी कि जहाँ पर क्या हो आपकी एक इंडिपेंडेंट क्लॉज मिल जाए। ठीक इसी प्रकार से अगला सेंटेंस देखो, Ram does not play football, Ram football नहीं खेलता है, पूरा अर्थ दे रहा है कि राम क्या है, फुटबॉल नहीं खेलता है, ठीक है नहीं खेलता है। अब इस बात को समझाने के लिए किसी दूसरी क्लॉज की ज़रूरत पड़ रही है, नहीं पड़ रही है। अगर किसी दूसरी क्लॉज की ज़रूरत पड़ती है तो यहाँ पर एक डिपेंडेंट बन जाएगी और एक बन जाएगी इंडिपेंडेंट, यानी कि एक ऐसी क्लॉज जिसको अपना पूरा मीनिंग देने के लिए किसी दूसरी क्लॉज की ज़रूरत पड़ रही है, यानी कि वो क्लॉज कैसी है, उस दूसरी वाली क्लॉज पर डिपेंड हो गई है कि भाई जब वो आएगी तभी मीनिंग देगी, तो वहाँ पर एक डिपेंडेंट हो जाती है, एक इंडिपेंडेंट, ठीक है। तो सिंपल सेंटेंस क्या होते हैं, ऐसे सेंटेंस होते हैं जिसमें एक इंडिपेंडेंट क्लॉज होती है, या फिर आप बोल सकते हैं जिसमें एक क्या हो, प्रिंसिपल क्लॉज हो। इसी प्रकार से और भी सेंटेंस आप यहाँ पर लिख सक लिख सकते हैं, जैसे शी ईट्स मैंगोज, ठीक है, वह आम खाती है, तो वो भी यहाँ पर आ जाएगा।
नेक्स्ट है आपका कंपाउंड सेंटेंस। सेकेंड आपका ये कंपाउंड सेंटेंस क्या होते हैं, तो compound sentence has two independent clause joined by coordinating conjunction. तो देखो कंपाउंड सेंटेंस क्या होते हैं, ऐ-, ऐसे सेंटेंस होते हैं जिसमें दो इंडिपेंडेंट क्लॉज होती हैं, यानी कि पहली इंडिपेंडेंट क्लॉज ये और दूसरी इंडिपेंडेंट क्लॉज ये, और ये दोनों एक दूसरे से किससे ज्वाइंट होंगी, तो ये दोनों एक दूसरे से जुड़ी होंगी कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन के द्वारा, ठीक है। किसके द्वारा जुड़ी होंगी, तो कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन के द्वारा जुड़ी होंगी, जिसमें आपको मैंने बताया हुआ है कौन-कौन से होते हैं। फैन वॉइस याद होगा, मैंने आपको लास्ट सेमेस्टर में शायद पढ़ाया था ये फैन वॉइस जो आपका होता है ये क्या है, कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन होते हैं, जिसमें देखो एफ से होता है आपका फॉर, ए से एंड, एन से नॉर, बी से बट, ओ से और, वाई से यट और एस से सो। जैसे ही आपको ये लगे हुए दिख जाए वैसे ही समझ जाना वो कौन सा सेंटेंस है हमारा, कंपाउंड सेंटेंस है। कौन सा सेंटेंस है, कंपाउंड सेंटेंस है। क्लियर है? चलिए तो आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा भी आपके कुछ होते हैं, जैसे नॉट ओनली बट आल्सो भी यहाँ पर लिख लीजिएगा, वो भी क्या है आपका इसी में आ जाएगा, नॉट ओनली बट आल्सो, ये साथ साथ चलते हैं, ठीक है। एक आपका अदरवाइज भी होता है, वो भी क्या है, कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन है, अदरवाइज, ठीक है। बोथ और एंड भी यहाँ पर याद रखना, B O T H both और dot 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 and, यानी कि ये भी साथ साथ ही मिलेंगे, बोथ भी और एंड भी, ठीक है। जैसे नॉट ओनली के साथ क्या मिल जाएगा, बट ऑल्सो मिल जाएगा। तो ये क्या है आपके कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन। अब एग्जाम्पल से समझ जाएंगे बहुत अच्छे से। शी रीड्स द रामायणा, वह रामायण पढ़ती है, एक सेंटेंस ये रहा। But he reads the Gita, लेकिन वह क्या है, वह गीता पढ़ता है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं दो यहाँ पर हमें क्लॉज मिल रही हैं। पहली क्लॉज क्या है हमारी, शी रीड्स द रामायण, यानी कि वह रामायण पढ़ती है। दूसरी है ही रीड्स द गीता। अगर दोनों को अलग अलग करो तो पता चल रहा है कि वह रामायण पढ़ती है और वह गीता पढ़ता है। दोनों अलग अलग सेपरेट पूरा मीनिंग दे रहे हैं, दोनों को एक दूसरे को बताने के लिए किसी अलग की ज़रूरत नहीं पड़ रही, यानी कि दो यहाँ पर क्या है, प्रिंसिपल क्लॉज हैं, इंडिपेंडेंट क्लॉज हैं। यानी कि जब दो प्रिंसिपल क्लॉज आपस में ज्वाइंट होंगी तो वो मेरा क्या हो जाएगा, कंपाउंड सेंटेंस हो जाएगा। और ये क्लॉज जुड़ी किसके द्वारा है, बट के द्वारा, और बट क्या है हमारा, कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन। यानी कि क्या मीनिंग हो जाएगा, वह रामायण पढ़ती है लेकिन वह गीता पढ़ता है। क्लियर। अगला है I cooked dinner and he washed this dishes, यानी कि मैंने क्या किया, डिनर बनाया, एंड और उसने क्या किया, जो बर्तन थे वो साफ साफ किए, बर्तन धुले। तो दोनों ही क्या है यहाँ पर, प्रिंसिपल क्लॉज हैं। तो जब दो प्रिंसिपल क्लॉज आपस में ज्वाइंट होंगी वहाँ पर क्या बन जाता है, coordinate sorry compound sentence. Clear है? तो इस तरीके से मुझे उम्मीद है कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी।
चलिए आगे बढ़ते हैं, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस को देख लेते हैं। कॉम्प्लेक्स सेंटेंस क्या होते हैं? कॉम्प्लेक्स सेंटेंस ऐसे सेंटेंस होते हैं जिसमें क्या होती है, एक डिपेंडेंट क्लॉज होगी और एक क्या होगी, इंडिपेंडेंट क्लॉज होगी। यानी कि complex sentence has at least one dependent join to an independent clause, यानी कि कम से कम हमें एक क्या मिलेगी, इंडिपेंडेंट क्लॉज, और सॉरी कम से कम एक डिपेंडेंट क्लॉज मिलेगी यहाँ पर, जो अपना अर्थ बताने के लिए किसी दूसरे पर आश्रित होगी। यानी कि अगर हिंदी में मैं आपको बोलूँ तो एक आश्रित क्लॉज मिलेगी, एक आश्रित उपवाक्य मिलेगा, ठीक है, डिपेंडेंट, ठीक है, यानी कि एक डिपेंडेंट और कम से कम एक इंडिपेंडेंट, यानी कि एक प्रिंसिपल क्लॉज मिलेगी। एक सेकेंड, और ये किस पर, एक प्रिंसिपल क्लॉज किससे जुड़ी होगी, एक डिपेंडेंट क्लॉज से जुड़ी हुई होगी, ठीक है, डीसी डिपेंडेंट क्लॉज से। तो इस तरीके से ये बनता है। और किसके द्वारा जुड़ी होती हैं, तो ये ध्यान रखना, यहाँ पर ये ज्वाइंट होती हैं सबॉर्डिनेटिंग कंजंक्शन के द्वारा, वो थी कोऑर्डिनेटिंग से और ये थी सबॉर्डिनेटिंग कंजंक्शन से, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। पहला सेंटेंस यहाँ पर क्या आपका दिया गया है, फर्स्ट सेंटेंस है शी होप्ड दैट, यानी कि उसको उम्मीद है कि, दैट मीन्स कि all the paintings would be sold, यानी कि जितनी भी पेंटिंग्स है वो क्या है, बिक जाएंगी, ठीक है। तो देखो she hoped यानी कि उसको आशा है कि, अब यहाँ पर देखो she hoped that, ये क्या है, ये है आपकी एक डिपेंडेंट क्लॉज। अगर देखो तो ये पूरा अर्थ नहीं दे रही है, उसको आशा है कि, क्या आशा है, तो वो बताया जा रहा है अगले सेंटेंस में कि उसको ये आशा है कि उसकी जो पेंटिंग है सारी की सारी की वो क्या है, बिक जाएंगी। तो ये जो हमारी है पीछे वाली ये प्रिंसिपल क्लॉज है और ये आगे वाली क्या है, ये डिपेंडेंट क्लॉज हो जाएगी। डिपेंड किस पर डिपेंड है, पीछे वाले पर। इसी प्रकार से अगला है she passed the examination because she work hard, उसने एग्जामिनेशन पास किया बिकॉज क्योंकि उसने एक, एक कठिन काम किया था। तो यहाँ पर भी क्या है, एक डिपेंडेंट और एक इंडिपेंडेंट। तो यहाँ पर मैं आपको कुछ, अ, किसके द्वारा जुड़ा हुआ है, बिकॉज के द्वारा। तो यहाँ पर आप समझ में आ रहा होगा कि आपके दो यहाँ पर मिल गए हैं, एक मिल गया है आपको दैट सबॉर्डिनेटिंग कंजंक्शन और दूसरा क्या मिल गया, बिकॉज। तो यहाँ पर मैं आपको सबॉर्डिनेटिंग जो कंजंक्शन आपके हैं वो मैं आपको लिख के बता देती हूँ, जिससे क्या आप पहचान जाएंगे, देखते हैं कि कौन-कौन से सेंटेंस हमारे क्या रहेंगे, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस रहेंगे, ठीक है। कॉम्प्लेक्स सेंटेंस के लिए आपको ट्रिक यहाँ देख लीजिएगा क्या मिलेंगे। सबसे पहले तो आपको मिलेगा दैट, दैट मिल सकता है, इफ आपको मिल सकता है एड, ठीक है, क्या मिलेगा, इफ। इसके बाद आपको मिल जाएगा बिकॉज हो गया, लीस्ट हो गया, ठीक है।
देन हो जाएगा और इसके बाद आपका रहेगा देन के बाद अनलेस और नेक्स्ट आपका रहेगा ऑल दो। जैसे ही आपको ये लगे हुए मिल जाएं तो तुरंत समझ जाइएगा कि कैसा सेंटेंस होगा वो हमारा कॉम्प्लेक्स सेंटेंस, यानी कि ये जो मैंने लिखे हुए हैं सारे के सारे क्या हैं, सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन है। कैसे हैं, सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन, ठीक है, सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन है ये, ठीक। चलिए, तो उम्मीद है आपको ये जो सेंटेंस के टाइप रहे थे वो समझ में आए होंगे। नेक्स्ट क्लास में हम जो ट्रांसफॉर्मेशन है इनका वो कंप्लीट करेंगे। आज इतना ही रखते हैं। Thanks for watching and please like share and subscribe my channel. Bye, take care.